जै गुरुजी गुरुजी को चरण बंदना और गुरुजी की संगत को नमन जब एम्पाइर स्टेट से बड़े मंदिर सेवा के लिए गुरुजी ने सेवा बक्सी और वहां जो है फंक्शन्स की सेवा में जो इन्वोल्व किया और जो मंदे की सेवा थी उन्में जो इन्वोल्व किया तेक बार पहला गुरुजवा में सशंग होना था rainfall ससंग जो था क्योंकि जो गुर्गावा की संगत थी गुरुजी ने मंतली ससंग उन्ही को भी ब्लैस किया था करने के लिए और दिल्ली की संगत उसमें अलाव भी नहीं थी जाने के लिए तो उनका एन्वल ससंग था बड़े मंदिर में जब हम सेवा कर रहे थे तो एक अंकल थे वहां से वो उस ससंग के कार्ड लेके आये हुए थे गुरुजी से ब्लैस कराने और पहला जो कार्ड था जो गुरुजी को देने के बाद में पहला कार्ड जो ने मुझे दिया और उन्होंने देते हुए मेरे को बोला था कि अंकल ये गुरुजी के बाद में पहला कार्ड जो ना आपको दे रहा हूं और आप जितनी भी नई संगत को ला सकते हो और लेके आनार आपको जरूर आना है तो उससे पहले मैंने कभी ससंग गुरुजी के ससंग कैसे होते हैं क्या उसकी परकिरिया है उसका किटी पार्टी बैट के गैट टूगेधर कर लिया ये सब कुछ कर लिया तो ससंग के बारे में नहीं पता था कि ससंग क्या होते हैं और उसका असर क्या होता है और उसकी महिमा क्या है तो पहली मेरे को लगा कि पहला कार्ड मेरे को मिला है उन्होंने बोला है कि जरूर आना है उदर वहां हमारी जो है जो सेवा चल ली थी शाम को बड़े माली अंकल ने बोला वो सेटरड़े का दिन था और संड़े का ससंग था तो सेटरड़े के जब हम शाम को सेवा फिनिश करके जो है अपनी और निकल रहे थे तो बड़े माली अंकल ने हमारे से बोला कि अंकल कल यह सेवा है मौर्निंग में त। हमने उनको टाव ले की कोसिस क्यूंगे हम anga उस दिन सेवा मेय थे तो हमारा सब प्रोग्राम था कि हम जाके गुर जी का सशंग जो एन्ष ऑने इन्वल सशंग गुलगा हुआ में मोざेको कूरिक लेकिन मारी अंकशल को हम बोला कि इसको मंड़े में आके कर देंगे या त्यूजडे में आके कर देंगे लेकिन उन्होंने जो है वो फाइनली एक चीज बोल दिया हमें कि ये सेवा तो कली होनी है अगर आप लोग नहीं करोगे तो किसी और को चली जाएगी सेवा तो अब हम दूविधा में होगे मत्था टेक लिया जाने के लिए आगे ले लिए गुरुजी से और में गेट के सामने बड़े बंदर के में गेट के बाहर जो है नहीं खड़े होगे वहां से आगे बढ़ा ना जाए तो जो मनोज अंकल थे साथ में तो मेरे से बोले कि बाई कि अभी यह हम डिसाइड नही नहीं कर पाए थे कि हम ससंग में जाये एं सेवा को करें तो तब tabii अंदर एक जो सवाल था मैंने उसको मनोज को बोला मैंने की मैंने की एक हमें कोई किसी के बढ़ परे की या किसी के इन्वरसρά और सिरी की किसी की कहा कहने कि जो दुख्की खबर है उसके उसको प्राइटी देंगे तो मैंने कि ससंग तो एक मद है आदमी खो जाता है उसमें अपने आसपास का भी उसको ख्याल नहीं रहता और उसके उसमें बह जाता है उसमें लेकिन जो सेवा है सेवा तो किसी चीज को कोई बिगड़ा है वो हमारे न Ohio हमारे कस्ट कागस यलिए हमारे जो कर्मों को ठीक करने के लिए सिवा में बखषते हैं तो उन्होंने मैं가요 अगर किसी सेवा से किसी संगतको जो दूविधा हो री है या असविधा हो री है उसको सुविधा होती है तो इस यह ज्यादा प्राइटी है बनिस्पत के उसके तो हमने का कि हम जो है ससंग में नहीं जाएंगे सेवा पर आएंगे सुबह तो मंडे को हम सुबह हुई जो है टाइमिंग रखा हुआ था तो च्छे बजे जो है न हम पूंच गे सेवा के लिए और श 10-12 घंटे का पूरा एक टाइम उस सेवा में लगा तो उस दिन गुर्जी ने सीधा से मैसेज कर दिया कि सेवा जो है प्रेफरेबरिल है बनिस्पत की ससंग के अगर ससंग और सेवा है तो सेवा पहले है क्योंकि सेवा किसी चीज को एक ठीक करने का प्रोसेस है कोई चीज बिगडी हुई है या किसी में कोई कमी आ रही है उस कमी को ठीक करने का प्रोसेस है और वो पहले प्राइरटी है उसके लिए क्योंकि अगर सेवा सेवा पहले नहीं होगी जैसे किसी ससंग के लिए पहले तैयारी होती है अगर सेवा के लिए तैयारी नहीं कर पाएंगे तो संगत जो आएगे इसको कैसे हम आराम से बैठा के और उनको सत्संग के लिए कर सकते हैं, तो वो सत्संग से पहले भी सेवा, सत्संग के साथ भी सेवा, सत्संग के बाद भी सेवा, तो इस तरह से सेवा है कि सेवा तो एक प्रोसेस है, ट्रिपल हो गया एक तरह से, सत्संग ए एक लिमिटेड पीरिड है दो गुंटे के सबद चले मंत्र जाप हुआ आरती हुई ससंग हुए प्रोसेस खतम लेकिन उससे पहले मंत्र सबद चलने से पहले की सेवा और सब के बाद में सेवा जो है वो सेवा है वो ट्रिपल हो गया कि मलत तीन वह टाइम में लेके चलो कि उसमें टाइम ज्यादा लगता है तो वह एक बार था ऐसी गुरुजी ने एक बार आगे दी थी मलब परमिशन दी थी कि जो संगत के जो बच्चे थे उनको जो है इस पे फंक्षन पे डांस करने की एक गाने के उपर वो अभी पीछे रिसेंट में जो है न कुछ वीडियो भी चले थे जो दो जार साथ के जो वीडियो थे उसमें वो उसका आया भी हुआ है तो मैं एज की वज़े से मैं उसमें शामिल नहीं हुआ था लेकिन जिनके जो लोग उ जैसे डेली उसमें जाता था सेव में तो उनकोंने अपना एक प्रोग्राम किया था कि कहीं उसकी प्रैक्टिस के लिए कहीं अब अरेंजमेंट करें तो प्रैक्टिस करने के लिए उन्होंनों गुडगामा फरिदाबाद दिल्ली में कई जगे उन्होंने सब कुछ तो लंगर हॉल में जो हैना उनुने वहां वो किया और सारी जो हैना बच्चे वहीं आने लेते या टियारीं की अगैरते तो मैं भी उनके उसमें था मैं अपनी सेव में लगा उती तो वह अपने उसमें motives 먹을ते थे तो मैंने मैंने देखा और तो उसमें उन्होंने बताया भ हुआ लंगर लंगर उन्हों लिया और लंगर के बाद में जब उन्हों प्रेक्टिस शुर्गी तो सब की जो नपाउं हाथ सब कुझ plaisir एकक्षें एक्षेन वगयर सब दूने लिए और है कई दिन का प्रोसेश stop क्लें है को ईक दिन का इंडिन मिलने लगते था उसी दोरान में एक गुरूजी का कोई फोटो उसको किसी ने किलिक किया था फोटो किलिक किया था तो जब वो देख रहा था तो उसके अंदर नीचे बेसमेंट के अंदर ही थे हम तो वो देखते देखते जो ने किसी को उसमें गनेश जी की दरसन हुए तो म मनोज ने बोला के भाई सb hebben देखना भॉट अś slit we gr minister ल., को तो मैं जरी गरिखन आ लुट में वहें डिखना पें भी थे मैंने की जरूने की को समय दिखा कि क्या चीज दिखाई दे रही है, गुरु जी क्या दिखला रहे हैं अपने दर्सनों में, तो एक कोई और देखने लगे तो उनको गुरु नानक देव जी दिखाई देने लगे, तो एक ही उसमें, अब उसमें क्या चीज थी, क्या नहीं थी, लेकिन जो मेरे को दिखाई द बड़ एक रूप होके जो अनको गुरू रूप में आगेहे। जितनों को भी हम मानते हैं, जितनों को भी आज तक पूस्टे रहे हैं, वो सब इनको मत्था टेकने से उनको मत्था टिकता है। इससे पहले हम कितने इदर इसमारव पर मत्था टेक के आए हैं ? कितने दरोप मत्छा टेका है, लेकिन ओप्टिमम जो पॉईंट है, वो यह है गुरू जी का दर, महासिव गूरू रूप में आते हैं, क्योंकि सारी स्रस्टी, इविन ब्रह्मा, विश्नु, महेस, वो सब कुछ इनी की देन है, इनी की कृती है, इन्हीं किस्रस्टी है तो इनको मत्था टेकने क मलब हो उन सबको मत्था टिकता है जितनों को हम आज तक जानते और मानते आएं तो ये मैंने खुद एक्स्पिरियंस किया है कि जैसे राम लीला में था तनमन धंत से जो है न वो सेवा सेवा में लगते थे उसमें और कभी उसमें से एक पैसे का जो है ना कभी मन में नहीं आया कि एक पैसे का अपने लिए परसनल इस्तमाल के लिए करें और वहां जो चीज थी उसके बाद में जब गुरुजी के हैं हैं गुरुजी के हैं मत्था टेका है कभी आज तक मन में ऐसा भाव नहीं है कि मैं उससे पहले हनुमान जी को वैशनो देवी को काली माई को रामचंदर जी को इन सब को मैंने पूजा है माना है ध्याया है उसके गुरुजी के हम अथा टेकने के बाद कभी उनका लगा हुआ तो मेरे को जब भी मैं गुरुजी के सारी देव देवता जितने भी 33 कोड़ हैं या जितने भी अवतारों सब को मथट एक रहा है इसलिए कभी मन में ऐसी गलानीहै एसा कोई भाव नहीं आया कि मैंने गुरुजी को मथधा टेकना सुरू किया तो मैंने हनुवान जी को छोड़ दिया या मैंने राम चंदर जी क चोड़ दिया, यह मैंने काली मा का वो कर दिया, लेकिन उनको एक रूप करके जो ना सब उसमें समाहित हैं और उनका मत्था टिक गया, क्योंकि जिनको हम मानते जानते हैं, वो सब भी उनको मत्था टिकते हैं, तो जब उनको मत्था टिकता है, तो उन सब को मत्था टिकता है कि पहले जब गुरुजी एमपार स्टेट में जो लंगर चला करता था तो गुरुजी पूछते बहुत कितनी संगत है एक आइडिया लेने के लिए गुरुजी सेवादारों से पूछते कितनी संगत है तो वो जो दिखाई दे रहे थे उनी संगत को वो बोलते थे जो है जो गुरुजी ने हमें ब्लैस करके दिया है जो यह सिम्रण है सेवा है सत्संग है जो यह जितना जो कुछ दिया दिया और हमारी जिंदगी को इतना आसान सारे पूजा पूजा पाठ की पद्दितियों को इतना सिंप्लिफाई कर दिया है कि हमारी जिंदगी में कोई अ अमरतवेला समाल के रखो तो आंटी गुरूजी के संगत में है में जंसरी कि Priv 11 kl में जब मेरी आन्ग खुलेगी नहीं तभी करेंगी दो गूर ज्ये जब आ खुले तब इ instruments औरन्ले आ Murray नहीं ए क्योंकि सिम्रन और कोई मिर बाइद सम्री नहीं है जब हर सांस के साथ सिम्रण लेना है और कभी भी उसको किसी भी हाल में जब हम कुछ भी ना कर पा रहे हो तब भी हम सिम्रण कर सकते हैं तो इसलिए जब हरवेले उन्होंने एक मोका दे रखा है तो क्यों रात को हम तीन बजे या दो बजे का इंतिजार करें उस काम के लिए जो हम कभी भी उठते बैठते चलते फिरते आते जाते खाते पीते नाते दोते कुछ भी करते हुए हम उनको जब सिमर सकते हैं तो उसके लिए एक इंतजार करना उतने टाइम के लिए बाकी टाइम क्या करना है यह दुनियावी काम है यह तो करना ही करने है ल वह भक्त कोन है तो गुरुजी ने वह विश्णु जी ने प्रत्वी पर एक किसान जो है ना हल चला रहा था और उसको बोला था कि यह मेरे सबसे ज्यादा प्रिय वह भक्त है तो नाराज जी थोड़ा सा जो हो है कि महाराज मैं तो सारी वहलो चोबीस घंटे जो है ना मैं न तो कहले हैं जी यह यह किसान तो जब खाने बेटता है या जब कुछ काम सुरू करता है तब एक बार नाम लेता है उसके बाद अपने काम में लग जाता है तो यह तो पूरे टाइम जबता भी नहीं है तो तब उन्होंने उसने नाराज जी से विश्णु जी ने बोला था और यह ध्यान रहे कि इसकी एक बूंद भी गिरने ना पाए तो पूरे नाराज जी जो है पूरा घूम के चक्कर काटके जब विश्णु जी के पास आए तो विश्णु जी ने बोला कि हाँ जी है सारे उसमें तीनों लोग में गूमा एक रहा जी किरे इसकी कितनी बूंद ना गिरे आपने बोला था कि इसकी एक बूंद ने गिरनी ची तो कर जब इतना ध्यान तुम्हारे होने के बाद तुम एक बार भी नाम ने ले सके और वो किसान इतना बीजी होने के बाद भी अगर मेरा वो नाम ले ले लेता एक बार तो तुम्हारे से बड़ा है नहीं है क्योंकि किसान के पास कोई पूजा पाठ का कोई दोग बत्ति अगर बत्ति फोल माला उसका कोई मोका नहीं था ना टाइम से ना करता था लेकिन जो जितनी भी अरदास करता था वो दिल से करता था और मन से करता था पूरे भाव से करता था जब भी समय था तो हमारी जिन्दिगी भी है तो हम जब जो काम हम हर समय कर सकते हैं उसके लिए एक खास स्पेसिफिक टाइम बनाने का हमारे हमारे पास मोका कहा है जब एकतिस मेई दो हजार साथ में जब गुरुजी ने चोला छोड़ा था उस दिन मैं ओफिस में था तो मेरे को मनोज का फोन आता है की बाएस साब गुरुजी की जो रहा रहा है जिरू साब हैं लेकिन उतने में उसका फिर फोन आ गया मैं निकला ही था ओफिस से की बाएसाब गुरुजी की बड़े मंदिर ले जा रहे हैं तो आप जो ना बड़े मंदिर पहुंचो उससे में बड़े मंदिर में रिनोवेशन बहुत चल रहा था बड़े हॉल जो में हॉल है उसके अंदर पूरा structure बना हुआ था पूरा काम चल रहा था और लगबग पूरे मंदिर में जो ना renovation का काम चल रहा था तो गुरुजी को जब वहाँ ले जाने की बात थी तो ये था कि 31 में 2007 को गुजर अंदोलन था और एक्षन के बारे में कुछ वो था और उस रास्ते में जो गुजर लो भी है उन्होंने रोड के उपर कुछ अपने टायर वगड़ा जला के इस तरह कर रोड ब्लोक वगड़ा की हुए थे तो अब हमें और कोई रास्ता पता नहीं था 2006 से उ दो-चार संगत वाई खटी हुई थी तो हमने बोला कि इस रास्ते पे सारी बैल्ट जो ने इनकी है अब जिस रास्ते से हम जाते हैं उसका तो पता है हमें रास्ता कैसे कहां किदर को निकलता लेकिन नए रास्ते पे चले जार कहीं जाकर फजगे तो पुस्किल हो जाएग निचे पूरी पानी से धुलाई होगी सब कुछ एकदम साफ पूरा मलब जो सिस्टम था सारे एकदम ठीट ठाक हो गया वहां जब गुरुजी को लेकर आये थे तो उसमें था वो सिसे के उसमें जिसमें दिखाई दे रहे थे लेकिन हमें चेहरे से देखने से मेरे को तो नहीं लगा मुझे तो यह लगा कि गुरुजी का कोई करिशिमा है और कुछ बताना चाहते हैं जिन्दगी रुमोत का कोई अध्याय है उसके उपर कोई नहीं अबारत लिखने की वो कर रहे हैं और यह ज्यादा तर संगत को यही भरूसा था कि जो दूसरों को जिन्दगी भक्सते हैं उनके लिए इस जीवन की कोई वो नहीं है कि पड़ेगी लेकिन अट लास्ट यह हुआ कि गुरुजी जो है फाइनल taşोड़ चुके हैं फिर भाँ गुरुजी को जैसे महापूरसों के लिए होता है कि महापूरसों के कभी भी सरीर को अगनी में वो नहीं कराया जाता, दास मान करते हैं लेकिन वो सारी वेवस्ताइ जो हमने पहले सुनते थे या देखते थे या करते थे उस सारी अटकले सारी जो गाटें थी गुरूजी ने खोली हैं और उसी में एक यह भी गाट थी कि वो इतने साक्षात महासिव के रूप उन्हों ने अपने जो जो सरीर था उसकी जो विवस्था हुई उसमें वो नॉर्मल एक जो इनसान के साथ जो एक दासंसकार जो होता है उसी उसमें प्रोसेस में हुआ और जो गुरुजी के भतीजे हैं उनको ये ओनर मिला कि वो गुरु जी को जो हैना के दासंजकर को सर अंजाम दे तो उतना नहीं था कि उस जो पहला सरिक्ल। कि गुरु जी के आस पास भी दूर-दूर तक भी हमारा मोका लगे कि वहा तक हम पहुंच जाए या बड़े फंक्शन्स में जैसे जल परसाद की सेवा हो करती थी तो वहां उस दिन 31 एक जून को जो गुरूजी का जो हुआ था ग्यारवजी करीब जो दासंस्कार का प्रोसेस हुआ था तो उसमें चंदन की लकडियां और सब इस तरह की जो सारा कुछ सामगरी बगर थी उसके साथ हुआ था तो उस दिन इतनी ज़्यादा गर्मी थी कि वहां हुआ कि भी संगत को जो है न वहां जल परसाद पिलाए जाये तो वह सेवा गुरूजी की किरपा से मेरे को मिली और उस सेवा के लिए मेरे को उस इनर सर्किल में जाने का मोका मिला जहां मैं चाहके भी जो है न वहां तक नहीं पहुँच सकता था लेकिन गुरूजी की मेर हुई और जल परसाद पिलाने के लिए वहां जाने लेगा तो आइस्ता आइस्ता करके वहां से संगत जो है न जब एक कपाल के लिए का प्रोसेस होता है उसके बाद में लगबग हम समसान से भी जो है अपने रास्ते मुड लेते हैं अपने गरों की तरफ चल देते और वहां से भी काफी संगत जो है वहां से अपने उसमें वहां से निकल चुकी थी लेकिन क्योंकि मैं इनर सल्के में था जल परसाद के लिए तो मैं अंदर था तीन बज़े के करीब टाइम था तो मैंने दे वाली जो हिस्सा है वो मेरे को वीजिबल था, दिखाई दे रहा था, तो बड़े माली अंकल थे तो मैंने अंकल को बोला मैंने कि अंकल इसमें तो जो एना इस ऐसे अभी इस सरीर के रूप में गुरुजी किसको दर्सन देने के लिए इसको रोके रखे हैं, पता नहीं तो मै कि अंकल इसमें तो दिखाई दे रहे हैं मिर को तो अंकल ने देखा तो अंकल कहले कि हाँ इसको तो अभी लकडियों की जरूत पड़ेगी तो उससे पहले मैं बता दूँ कि इससे एक जुड़ा हो जो ससंग है इससे 31 मही 2007 से पहला जो ससंग था कि जब हम फंक्शन की सेवा क करते थे तो उसमें एक दो बार जो है नाग वगरे संगत को एक दो बार जो नाग के दरसन हुए थे उन्हों तो संगत जो ना डर जाती थी तो जब एंपारिश्टेटम जा गे गुरूजी को बोला कि ऐसे जो है नाग दिखाई देने और हर संगत का इतना मजबूत दिलनी हैं और हो है तो तब गुरूजी ने को जब अरदास की तो वो उसके बाद से वो दिखाई देने बंद हो गया तो उसी पीरड में काफी आंधी से बारिश से दीमक से जो है ना काफी पेड गिरे थे काफी वो गिरे थे और पीछे जो ये जेनरेटर रूम था उसके बैक यहां तो सारे जो एंब्स इस्तमार नंबर मी इस्तमाल ऊते है तो ये लकडिएं जो इन्हों पड़ी है उससे बड़ा घंदा वि ओर फंक्शन आ रहा है और इसके अंदर जो हैं जैसे साफ वगरा का उसका भी खत्रा है तो एक प्राव यहां से बहुत रही तो उन्हों न से पूछा था लकडियों के बारे में तो गुरुजी ने बोलाए कि पई रहन दो सुखन दो पंजाबी में उनको बोल दिया तो वो हमें मैसेज मिली गया तो हमने वो सारी लकडिया अटाई नीचे से सफाई किये अपने तरीके से और उनको थोड़ा विवस्ति तरीके से आधिस होता वैसी होता था बिना गुरुजी किया गया कि उसमें से कोई भी एक बाल ना इधर कर सकता था ना इधर होता है अपना कुछ नहीं था सब कुछ गुरुजी का था गुरुजी कैसे चाहते हैं किस से चाहते हैं क्या चाहते हैं कितना चाहते हैं वो सब गुरुज कर रहे हैं इन सो पूसलो अगर ये चल जाएं तो इनको लगा देते हैं क्योंकि उतने कम सोट पिरिड में लकडियों का इंतिजाम होने का उस से अच्छा उनी था गुरी जी जानते थे इसलिए उनको पड़ी रहने तो सूखने के लिए उन्हों किया हुआ था तो वो लकडि मैंने बिल्कुल सांत हो गया उसमें राख के अलावा कुछ नहीं दिखाई दे रहा था और मैंने माली अंकल से बोला मैंने कि अंकल एक बार फिर देख लो कि कहीं ऐसा तो नहीं और लकडियों जूरत पड़ेगी तो माली अंकल ने उसमें एक वो ठाबांस जो होता है जिस गायब जिन गई और पूरा आख का एक अंगार की तरह निकला और उसमें से एक फुट के करीब की जो नहीं वो अंदर से जोत एक लपलबाने लिगी तो मैंने अंकल को बोले मैंने एक अंकल ये गुरुजी क्या दिखा रहे हैं जोत सवरूप में जो है दरसन दिखा रहे ह उसी समय बताते हैं कि जिन संगत ने गुरुजी के जो दासंसकार की जो चिता के जो लिये थे फोटोग्राप्स लिये थे या उसमें थे उसके अंदर जितने भी देवी देवता जिनको जानते मानते समझते किसी भी धर्म से हैं वो सारे उसमें जो है विराजमान थे यानि यहां से बड़े मंदिर से पहले डुगरी के लिए जब कभी मन करता था तो तब ही इखटे होके निकल जाये करते थे अभी तो एक बाइंडेशन है कि वहाँ जैसे फर्स्ट मंडे संडे जो है न वो रखा हुआ है संगत के लिए और बीच में अगर है तो इस पेसल आगया लेके ही गुरुजी के पिंड में जाना होता है लेकिन पहले यह था कि जब भी कभी मोका मिला तो बापी जी से मिलने वहां के उन्हों मत्था टेकने जो नहीं चले जाये करते थे तो एक बार संगत होगी जादा तो करीब चार बशें बड़े मंदिर से जाने का हुआ कि अपने अपनी गाडियां यहां छोड़ जाएंगे और बसों से जायेंगे क्योंकि अपनी गाड़ी में कोई पीछे रह जाता है, कोई आगे रह जाता है, फिर उनको इखटा करने में टाइम लगता है, तो यह था कि बसों से जाएंगे, इखटे हो के, अपने ससंग भी करते जाएंगे, और वो करते जाएंगे, तो जो वो गाड़ी यह कराई थी, आपनि हमारी जाने का टाइम तो वह बढलती का नई वाली दूत नए जो केसरिय कलर की थी और एक गाड़ी वाइट वाली अब जब संगत को उसमें बैठाने की बात आई तो जिसको भी पुरानी गाड़ी जो वाइट कलर की गाड़ी थी उसमें जिसको भी करें उसका थोड़सा ऐसा लगे कि वो उसमें बैठना नहीं चाहरा अब हुआ कि जो नहीं गाड़ी हैं थी उसमें तो सारी अलिजस्ट हो और उस परानी गाड़ी में बड़े मुश्किल से हम लोग का नंबर आया फिर कि हम अपने इसमें चल जाते हैं इसको अगर कोई पसंद नहीं कर रहा है इस यहां चल जाते हैं तो जीके के जीके से एक संगत को लेना था और वहां से संगत से लेके जैसी हम निकले आसरम से आगे करके जैसी टर्ण करते हैं थोड़ा सा तो वहां जाके वो वाइट वाली गाड़ी खराब होगी वाइट वाली गाड़ी खराब होगी तो अब उसको फोन किया कहने लिए जी तो तो उसने बोला कि भई जो इसके साथ कि एक गाड़ी है नहीं वाली जो गाड़ी है वो भी ओन्द वे है और उसको एक देड़ गंटा लगेगा आने में और मैं अरेंज करता हूं उसको करने के लिए अगर इतना वेट कर सकते हो तो आप वेट करो उसको तो हम आहीं करीब दो वाइट वाली उसमें बैठे हैं हम सारे और चारो गाड़ी हैं जब वहां पोच्छती हैं जब हम वहां से वापिस आ रहे हैं वहां मत्था टेक के गुरुजी के यहां डुगरी में मत्था टेक के जब वापिस आ रहे हैं तो एक अंकल मेरे से बोले कि अंकल एक चीज समझ लें गहाए था, उसी टाइम पे हम पहुचे हैं, जो हम बड़े मंदरी से निगले थे, और रूटीन में चले होते हैं, कि ना तो गाड़ी उसने भगाई एक्स्ट्रा, क्योंकि एसी वाली गाड़ी थी, तो एसी बंद किया नहीं उसमें, वो कह रहा है, ना तो उसने स्पीड से गाड़ी गई है लेकिन मुझे ये समझ भी नहीं आ रहा कि ये रास्ता क्या गुरुजी ने कम कर दिया कि टाइम उतना ही लगा है जितना एक नॉर्मल उसमें लगना था जब कि दो गंटे हमने जो है न यहां यहां भी खर्च की हैं तो मैंने भी उस चीज को जब गडबड करनी थी वो दिल्ली से बहार ही नहीं निकलनी थी और वहीं उसका किया और उसका रेप्लेस्मेंट भी आगार सारी गाड़िया वहां से बिलकुँ ठीक ठाक आगी एक जब गुरुजी ने वहाँ उसको मैं उसका बता रहा थे कि उनको डांस के लिए किया था तो डांस के लिए उन्हों न जो ड्रेस की बात थी कि ड्रेस बनवाते हैं वो पंजाबी उसमें पुर्ता और नीचे उस टाइप की जो न वो सिल्वानी की बात आई तो बड़े मं बंदर हैं उसमें से जो विनोद अंकल थे वो गाड़ी चला के लेगे थे एक अंकल की चेतन अंकल थे उनकी गाड़ी हमने ले थी और मैं ड्राइवर के साथ वाली सीट पे बैठा था और मनोज जो है वो पीछे बैठा था तो हम जब बड़े मंदर से चले हैं चांचोग म मार्केट है वहां से उजय ना वो सनील टाइप का वो जो है वो कपड़ा वगरा चूज किया तो वहां से बात आई जब वहां से निकले हम कपड़ा लेके तो हम बात आई कि इसको इतनी जल्दी सील के कौन देगा तो हम जमना पार गए थे मेरे छोटा भाई है उनकी जो व अंदर पहुंचे तो चेतन अंकल को चाबी दी मैंने कि इसको जा के पार्क करिया हो वो पार्क कर काया तो मेरे से बोला कि अंकल मैं आप से नाराज हूँ मैंने कि क्या हुआ नाराज की बात क्या इसमें उसने बोला कि अंकल आपने गाड़ी में पैंट्रोल क्यों डलवाय तो मैंने उसको बोला, मैंने कि दे, पैंट्रोल तो मैंने हम रलवाय नहीं है, लेकिन एक चीज़ मैंने मैंसुसकि जब मैं बैठा था गाड़ी में यह से जाने के लिए, तो मेरी गाड़ी जब उसने स्टार्ट की थी, तो जो सुई मैंने देखी थी, जिस पॉइंट पे थी उसी पॉंट पे वो सुई थी, जिस पॉंट पे, हम पेट्रोल गी उस पर ले के चले थे तो मैंने, कि मैं स्कूटर मास्टु हूं, स्कूटर में चलाता हूं, गाड़ी, की मैयलीज, के बारे में मुझे कोई नोलिज नहीए ना मैंने मेरे को पता है कि कितनी माइलेज देती है पर ये चीज मैंने महसूस की तो यह है कि गुरू जी ने जो सेवा बक्सी जिस उस सेवा के लिए उनकी गाड़ी गई है उनका एक भी बून पेंट्रोल खर्चनी हुआ जबकि लगबक सतर किलोमेटर गाड़ी जो है वो चली अब मुझे नहीं पता कि वो गाड़ी का कि क्या एवरेज होती है और उसमें कितना उसका पेंट्रोल जो है ना खर्चोना था लेकिन जिस पॉइंट से हम लेके चला था उस गाड़ी को उसी पॉइंट पे आके वो वहीं रुकाई हुई थी वो और उसी को देखके उसने मेरे से बोला था यह आप से ना राज हूँ ऐसे गुरुजी के गुरुजी की जो अपनी किर्पा है वो बलब मैं अकेला जा रहा हूँ उसके साथ में जो बच्चे हैं परिवार है उन सब के उपर जनो गुरुजी की किर्पा होती है इविज जो आपके जिससे आपका दिली लगाव है वो आपका घरका हो सकता है आप का पडोसी हो सकता है आपका रिष्तेदार हो सकता है आपका ओफिशियल कोई कुलिक हो सकता है कोई भी हो सकता है लेकिन जिसके से आपका दिली लगाव है और दिल आप उसके दुख से आपको दुख निकलना है गुरुजी उस तक भी कल्यान करते हैं भले उसने गुरुजी क मंडे जो है उसमें होता था तो लगबग मैं जैसे वीक में हम दोस्तों के साथ मिला करते थे तो एक टाइम ऐसा आगया कि गुरुजी हमारी लाइफ से उन सारी चीजों से जिसमें हम वक्त को एक तरह से और कुछ करने को नहीं है तो वक्त किल करते हैं बरबाद करते हैं कि जो नहीं लाइफ से हटा भी देते हैं और उतना ही टाइम निकलता नहीं कई बार टाइम नहीं निकलता एक मेरा दोस्त है उसका मैं धरम भाई भी हूँ उसकी शादी में धरम भाई भी हूँ मैं बना था तो एक बार मुझे पता लगा कि उनके मदर हिमाचल से दिल्ली और वो दिल्ली आएं इलाज कराने के लिए तो मैं उनके यहां गया उनका हालचाल पूछने तो मैंने देखा कि उनके पाउं में एक गाव है और गाव इतना अंदर तक गहरे चला गया कि तीन बड़ी पट्टी है जो ना दवाई में भीगो का डॉक्टर अंदर गुसाया है यह चीज जो गलाव जो शुरू हो चुका है तो उसमें गुरू जी के दरसन्त थे मेरे पास में जो किलिप वाले थे तो मेरे अंदर एक भाव हुआ कि भी मैं आंटी को उनको बोलू हाले कि वह हिमाचल की हिंदी भासा बहुत कम बोलते थे और बहुत कम समझते थे लेक उस जहां आपको दर्दोर वहाँ इनको फोटो को लगा देड़ा है गुरू जी की मैं ये बोलके चलाया उसके बाद उसमें टेलीफोन का इतना थानी उसमें की टेलीफोन से पूछा जा जा था और मैं गुरू जी ने ऐसी ही उसमें लगा दिया कि मेरे को याद ही नहीं रहा कि उनके हाल चले में पूछ दुबारे में गया नहीं एक दिन मैंने फोन किया तो उसको पूछा मैंने अपने दोस्त को कहा है तो उसने बोला कि गाउं आया हूँ उसने ये नहीं बताया कि उनकी मदर एकस्पैर हो गए है मदर के क्रिया कर्म के लिए जो ने ही आहे हुए गाउमाय हुए क्योंकि धर्बिएंग धर्मभाई जो ने अगर मेरी बी जिम्मेदारी थी कि मैं वहां जाता उनके उस कारज में लेकिन मेरे को नहीं पता लगा और उसने तब भी नहीं बताया जिए मेरी फोन पर बात हुई तो उसके ओफिस का एक साथी था उससे जब मेरी बात ही था उसने बताया है कि वे ऐसे से जो ना उनकी मदर एक्सपार होगा है उसके लिए वहाँ गए हुए तो जब वो दिल्ली वापिस आये तो मैं उनसे मिलने गया था तो मिलने गया था मैंने उनको मुझे लगा कि वो जो पाउं में जो गलाव लगा हुआ था जो गाव था उस घाव की वज़े से उनकी डेथ हुई है मेरे को तब याद आया तो मैंने उनके जब मिलें गया था मैंने पूछा कि उनके पाउं का क्या हाल था मेरे को ये भी नहीं मलब था कि उनका पाउं काटना पड़ा क्या पड़ा तो उनकी जो वाइफ है उन्होंने मेरे को बताए कि बाई साब वो तो जब आप जो गुरुजी की फोटो देखे गए थे उसके 15 दिन के अंदर ही जो हील होना सुरू हो गया था और वो बिल्कुल ठीक होके जो नहीं है सके हैं अब जो डेथ हुई है वो नॉर्मल डेथ उन्होंने एक दूसरी बड़ी चीज जो मेरे को बताए कि जब से वो गुरुजी की फोटो आप देखे गए थे तब से उनको खाना मिले ना मिले कुछ भी उनको मिले ना मिले लेकिन वो गुरुजी की फोटो को दूर नहीं करते थे अपने आप से और अगर कहीं थोड़ी की फोटो उनके हाथ में थी और चिता के अंदर जो है जब उनको धास सकार किये गए तो तब भी वो गुरुजी जिए फोटो नहीं के साथ उसमें जाके और वो पाउं काटने की बात आ रही थी वो हेल भी हो गया ठीक भी हो गया अब ये उनके बच्चों ने कभी नहीं पूछा कि गुरुजी ने उनके साथ क्या-क्या गुरुजी की ब्लेसिंग्स उनने एंजॉय की है जिस वज़े से गुरुजी के साथ बिना मंसला श्राथी है वो भी अभी पीछे 2 साल के पहले करीब जो आएक ससन्य माया था है अज तक बड़े मंदी ने ग hug दो ससन्य में ही आया वो उसकी दो बिटिया हैं, बड़ी बिटिया मेरठ में भ्याई है, छोटी बिटिया जो थी वो चाहता था कि वो दिल्ली में आसपास ही रहे, कि अगर कोई बात होती है तो कम सक्षब माबाप के पास एक बच्चा तो ऐसा हो जो कम से कम टाइम में उनके सामने आ जाए, तो वो चाहते दोस्त ने बोला, कहला लगा कि ये कई जोड़ी जोने जोते बदल लिए, चार साल होगे बड़ी बिटिया की शादी हुए, लेकिन इसका क्यूंकि उमर का मुस्किल से एक डेर साल का फरक था दोनों बिटिया हमें, तो वो कहला कि चार साल करीब होगे जोते रगड़ते वो ही नहीं हो पा रहा, तो मेरे पास गुरुजी के ऐसी दरसन थे, मैंने उस बिटिया को बुलाया है, मैंने बोला कि ये इसको अपने पास रख, और जो गुरुजी करेंगे अच्छा करेंगे, इसको आप छोड़ दे, उन्हीं के उपर छोड़ दे, ना दोस्त को, ना द दिली लगाव था, तो इसलिए वो जो गुरुजी के फोटोस बिटिया को देखे हैं, उसके बाद एक रिस्ता है उनके पास में, और रिस्ता जिसने बताया है, तो वो जब गए वहाँ, उनके पास में, तो उन्होंने लड़का देखा, लड़के का बाद लड़की दिखा बिजवादों तो हम भी दिखा लेते हैं, तो उसनोंने अपने बतीजी के हाथ जोनों, उनके यहां कुडली बिजवादी, और वहाँ जब उन्होंने मिलान वगरा कराया तो एक अपते बाद उसने फोन इसलिए किया है, उनका लड़का मांग लिक नहीं है, और उनकी लड दिखाई करें, हाँ जी, तीन बड़े-बड़े पंडितों को हमने दिखाई है, और आप कैसे कह रहे हो कि मांग लिक यह आपकी लड़की मांग लिक है, उन्होंने तो किसी ने बताए नहीं, अब वो बच्छपन से, वो भारदो आज ब्राहमन हैं, इस बारे में उनको या उसके ग्रहों में, जो मांग लिक वो था, दोस्त था, वो कहां गायब हो गया पता नहीं, तो जब फाइनल बात करने के बात, उन्हें कहीं हमें कोई इतराज नहीं है, आप आके बात कर लो, जब उनकी बात हुई, तो डेट अप बर्थ की बात जब आई, तो मेरे दोस को पता लागा है कि जो उनकी बिटिया जस्ट एक साल बड़ी है, उनके बेटे से, तो उसने बोल दिया, इस पस्ट वक्ता था, सच बोल दिया कि जो मेरी बिटिया जो है आपके बेटे से एक साल बड़ी है, तो उनकी जो बेटे की मदर थी, लड़के की मदर थी, उन्हों ने शादी हुई आज एक बेटा और बिटिया उसको ब्लैस है जैसा उक चाते थे कम परिवार दिल्ली के आसपास हो मुश्किल से पांच ये च्छे किलुमेटर का डिस्टेंस उन दोनों के परिवारों में और सिर्फ एक छोटी सी उससे गुरुजी ने उनका कल्यान कर दिया ऐसी एक दोस्त मेरे साथ हसा करता था क्योंकि हमारे वीकली एक होता था कि एक दिन हम पांच दोस्त जोने इखटे होके बिताया करते हैं किसी के यह भी जाके पूरा दिन साथ रहते थे तो जब गुरुजी के हैं मैंने जाना 2006 से सुरू किया तो वो प्रोसेस जो है टूट गया वो सिस्टम नहीं होगा कि मैं उनके पास नहीं जाया करता था क्योंकि चार पास दिन वहां और दो दिन कोई सेवा का जैसे बुदवार की सेवा बड़े मंदिर में सुरू की थी औ और मंगलवार का भी कुछ होता था तो सातो दिन जो जोने गुरुंजी के उसमेht लिएख़म ही रहना सुरू कर दिया तो इनके पास जाने का टाइम ही नहीं लगता था तो जब ही भी फोन करता था मेरे को तो वो था कि यहां गुरुजी के हारा हुटथा दा यह सामने लाएं और तुम सब के लिए भी option है तुम सब लोगा हो लेकिन हमारी एक मानेता होती है कि जब हमें दुख होगा या हमें जब कोई बिमारी हो की तब ही तो डॉक्टर के पास जाएंगे जब कोई समस्य होगे जब ही किसी पंडित को जोटसी को दिखाएंगे जब सब कुछ ठीक है तो हम किसको करें तो ऐसी हो करते हैं कि दुख में सिमरन सब करें सुख में करें न कोई जो दुख में सिमरन करे तो दुख का एको होई तो यही है कि दुख में सिमरन करते हैं दुख आता है तब नाम सिमरते हैं सुख सुख में सिमरन भूल जाते हैं क्यों जैसी सुख आता है तो वैसी हम जो है ना सब भूल जाते हैं अपने रिस्तेदारों को अपने यारे प्यारों को इश्वर को सब को भूल जाते हैं सुख ऐसा नसा है उसमें सिर्फ आप कोई कारोबार मांगता है, कोई महल मांगता है, कोई सोना चान्दी बांगता है, महलब सब इस तरह की जो चीजें मांगते रहते हैं, और तू जब बैठती है, तो मेरे से जो एना तू दुख मांगती है, तो उन्हों ने, कुंती ने बोला कि महराज, जैसी मेरी जिन्दगी में सुख आता है मैं आपसे दूर होने लगती हूँ और मैं आपसे दूर होना नहीं चाहती हूँ क्योंकि दुख में आपसे नजदीग मेरे होते हो तो मैं चाहती हूँ मैं आपसे दूर नहूँ इसलिए मैं दुख मांगती हूँ तो जब हमारी जिन्दिगी में कभी दुख हमें आ रहा है तो ये मान के चलो कि इश्वर जो हमारे सबसे निजदीक है वो हमारे आसपास है एक कलेंडर कभी छपा था वो थी कि एक समुद्र का किनारा है वो पहले जो चार पाउं चल रहे हैं और कुछ दूर के बाद में जो एना उधर से वो टाइट सारी हैं और उधर से देखते हैं कि उसके बाद आ आगे आगे जाने सिर्फ दो पाउं है तो वो बोलता है कि महराज जब मेरे पास सब कुछ ठीक ठाक था जब तो आप मेरे साथ थे और जब मेरे उपर टाइट्स का आटेक हुआ तो तब जब आपने टाइट के हवाले कर दिया तो उन्होंने एक ही चीज़ बताई थी कि वो जो चार पाउं थे जब तक सब कुछ ठीक ठाक था तब तक तो तुम पैदल थे लेकिन जैसे तुम्हारे उपर मुसी बताई तो मैंने तुम्हें गोद में उठा लिया था तो इसलिए तुम्हारे पाउं के निसान आगे नहीं चल पाए तो यही होता है कि जब हमारे साथ दुख होता है तो वो हमारे सब सबसे नजदीक होते हैं तो मेरा दोस्त बोलता था कि उसने, हमारे, गुरूजी ने मेरे को छीन लिया उन से, तो मैं उनको यही बोलता था कि मेरे को अच्छी जगे बुढ़ाई है, एक अच्छा रास्ता दिखाया है, और उस धर पे आप सब के अब लिए ओप्षन है कि आप भी आओ, और कैजुलिटी हो जाएगी और किसी के लग गया तो मुसीबत हो जाएगी तो उसने जो ने जिस दिन मिस्त्री लगाए तो मजदूर उसको तोड़ रहा था दो गली के दोनों किनार अपर वो लोग खड़े होए थे कि जिससे कि कोई इधर से उधर ना जाए कि वो उसके टुकल हो गया होस्पटाइज हो गया किसी प्यारे ने जो ना सो नंबर फोन करके पुला लिया मुकदमा दर्ज हो गया अब वो उनकी मदर मदर के नाम था मकान तो लेकिन उसने जो ना कि मदर को कहा कहा हो लेके गूमेंगा उसने जो ना अपने आपको जो ना प्रिजेंड किया और वो सरकारी नोकरी पे था तो उसको अब लगा कि भी सरकारी नोकरी है, मुकदमा दर्ज हो गया है तो उनको नहीं पता कि मुकदमे में गलती किस की है, लेकिन डिपार्टमे में सरकारी डिपार्टमे में यही है कि मुकदमा हो गया है तो उसके खिलाब जो है डिपार्टम अब उसको जो है नге जहाँ जिस वस्पिटल में वो एडमिठ था उसका बच्चा वो देखने जाता था सुबह देखने जाता था शाम को देख के ही घर आता था उसके हाथाल पूचके तो उससे पहले उसने उसको ओफर किया था कहले भी ऐसा है कि इस बच्चे का जितने भी इलाज पे खर्चा होगा तो उसको मैं पे कर दूँगा और क्योंकि मेरे यहां काम होते हुए लगाया तो उसने बोला था उसके बच्चे के फादर ने कहले जी कोई आपने जान भूज के थोड़ी किया है ये तो बच्चे ही हाथ छोड़ा के भाग गया तो अब इसमें आपकी क्या गलती है और कोई बात नहीं है लेकिन तीसरे चोथे दिन जो है न वो शाम को जब ओफिस से उसके वहां गया हॉस्पिटल गया उस बच्चे के हाल चाल पूछने तो उसका बाप जो है न वो बिफर गया और उसका बाप ने बोला कहना कि जी आप जो है यहां इसलिए रोज रोज र तुम्हें वो बताया था कि भी आप जो है इसको जो इलाज का खर्चा है मैं दे दूँगा करें जी अब इलाज से बात नहीं चलेगी क्योंकि कुछ पुलिस वाले भी ऐसे होते हैं कि जो दोनों पार्टियों को वकील और पुलिस वालों को जो मेन काम क्या होता है कि वो उकसा के रखते हैं अगर पहली तारिक में भी पहली मिटिंग में भी अगर कोई फैंसला होने जा रहा होता है तो वो उसको होने नहीं देंगे अपने फाइदे के लिए और ज़्यादतर जो यह मुकदमे हैं या पुलिस के साथ जो इशूज होते हैं वो सब ज़्यादतर करते हैं उस लड़के के फादर को भी जो ने किसी ने ऐसे उकसा दिया उसने बोला कि लगे जी क्योंकि जैसे ही क्योंगी एक्सिडेंट का केस होता है तो यह वकीलों का काम होता है कि जो ने उनके साथ टाइब रखते हैं पुलिस थानों से और वहां से उनको फोन चले जा जो आपको कमपनसीशन मिलेगा जो आपको वो मिलेगा उससे कमपनसीशन उसमें से जो भी है उसको कर लेंगे तो यहां तक है कि उसको परमोट करते हैं वो बैठके उसको लेके चल रहा है तो वो पहले जो तीन-चार दिन पहले ये बात कर रहा था जी आपकी कोई गलती न निकल के भाग गया और वो लग गया लेकिन वो तीसरे चोते दिन जाके उसने मेरे दोस्त को बोलने लगा कि अब ऐसे नहीं है अब हम आपको कोट में देखेंगे उधर से जो पुलिस वाला था वो इसको मेरे दोस्त को प्रैस करने लगा कहले कि जी कहले कि या तो आप उसने बताया कि जी ऐसे से यहां बरंपुरी में उनके बाला जी के भगते हैं और वो उनके गुरू हैं उस लड़के के फादर के और उनके यहां वो आया जाता है उनकी बात बहुत मानता है तो एक काम करो आप उनको बीच में लेके बात करो वो उनके जो बाला जी के भग तो ऐसा कोई बात नहीं और मैं आपकी बैठके बात करा दूंगा और ऐसी इतनी कोई बड़ी बात नहीं लेकिन उसने काफी कोसिस की तो वो दोनों की मिटिंग ना हो पाए तीनों की कभी तो वो ये उसके बाला जी जो भगत थे वो नाम एवलेबल हो पाएं कभी वो जाता है कि अभी कुछ हो जाता अब तीनों एक खटे ही नहीं उपार है तो क्या करें या उदर से पुलिस वाला जो प्रेस कर रहा है कि भी इसको या तो कर लो नहीं तो मेरे को मुकदमा उसमें फाइल करना पड़ेगा कोट में मैंने उसको वो मानता नहीं था वो हसता था कि गुरुजी ने हमारा दोस्त चीन लिया और मैंने उसको जेब से गुरुजी के वो एक फोटो थे मैंने उसको निकाल कर दिया मैंने कि आगे कभी भी बाला जी के भगत के उससे बात करने जाए या उस लड़के से बात करने जाए तो गुरुजी की मौजूदगी में उन पहुंसते ही मेरे बच्चे ने बताया कि जी कल इस्कूल में ये चीछ चाहिए मिरको तो मैं उल्टे पाऊं जो है न मार्किट चला गया वहीं बर्मपुरी तो मार्किट में मैं जाता हूं तो मेरी मुलाका तो समीटाफुर वाले लड़के से होगी जिसके लड़के को चोट लगी थी और मैंने उसको जब नमस्त होई मैंने कहा भी आब वो तो बात ही नहीं हो पा रही और उनके साथ बैठके बात करनी थे तो उसने बोला करे जिए ठीक है मैं गुरू जी के पास ही जा रहा हूं और आप चलो वहीं बात कर लेते हैं तो कर मैं उनके पास जब गया जो बाला जी के भगत थे उनके सामने जब बात चीत हुई तो उसने पहला ही सब्सुरू किया उस लड़के ने कि पांच लाग से एक पैसे की कम की भी अगर बात कर रहे हो अगर एक पैसे भी इससे कम की बात कर रहे तो मुझे कोई बात नहीं कर रहे है आप उठके चले ज सकता है कि जो मैंने उफर किया था कि इसको जो इलाज में जो खर्चा होगा मैं दूँआ लेकिन इतना तो मैं नहीं कर सकता तो करते-करते बात इससार्ची था को सरची घुणारफी देने मैंने के लिए सबस्क्राइब कर दो इसको सबस्क्राइब करने कर दो फिलाइजी तुछ लाग मांगे तो ये बोला था कि एक पैस भी है अगर उससे कम आप सोच रहे हो तो आप जाओ मुझे कैवी बात नीकरनी और अब डेड़ लाग है तो साड़े तीन और यह जो डेल लाक रूपे मांगा गया है ये डेल लाक रूपे वहां वो कोई इस्थान बना रहे हैं कोई धरमसाला ये कुछ बना रहे हैं उसमें लगना ये पैसा तो हमने विचार किया कि जब क्योंकि एक सरकारी छोटी सी नोकरी वाले से अगर कोई कोई दान की बात करे पांच रुपे, 11 रुपे, 21 रुपे, 11 रुपे, 1100 रुपे, पांच जार एक, 11,000 लेकिन डेड़ लाग नहीं देगा तो हमने कहा, कि भी उपर वाले की जो है महिमा अलग है, उसको पता है कि ऐसे तो, मन से तो कोई देगा नहीं, तो ऐसी है, पर अगर कोई अच्छा काम करने जा रहा है और उसमें ये पैसा लगना है, तो हम क्या करते हैं कि 20 तारिक की इंतिजार ना करके, 12 तारिक से पहले उस कोई लिखत पढ़त नहीं है कैस कैस उसको दे दिया बारह तारीक के बाद जब लगा कि वो जो है वहाँ से वापिस आगे हुए बाला जी की यात्रा करके वापिस आगे हुए तो हमने उसको जब फोन गिया तो उसके फैमिली के मेंबर ने किसी ने फोन उठाया और उसने बत कि ये अब डेल लाग रूप तो उसने ले लिया और ये जो है मलब बात बनाई जा रही है तो हम उसको देखने के लिए परसनली वहाँ उसके घर पे गए तब हमें पता लगा कि जब वो बाला जी के भगत जो था वो अपने चेलों को ले के जब दिल्ली से जा रहा था बोल सकता ना सीधा हाथ चला सकता पूरा राइट साइड उसका था अब हमें लिये लगा कि ये तो अपने बच्चों से भी गया अपने परिवार को भी गया और तब गुरुजी से फिर अरदास की कि गुरुजी इसने जो किया वो इसके साथ है क्योंकि उसने जो पैसे पक वो तब ही पूरा हो सकता था उनके फेवर में हो सकता था जब वो उट जाके वहाँ बयान दे दे और साइन कर दे लेकिन वो इस हालत में नहीं था तो गुरुजी से फिर अरदास की कि गुरुजी अब इसको इसलाइक तो कर दो कम से हूं ने तो ये तो अब कोई लिखत प पे लगा हुआ था उसके घर के बिल्कूल सामने में किठा करता था बिल्कूल जहां उसके घर था उसके गेट के साथ में किठा करता था तो मेरा जो दोस्त है वह वकीब को ले कया करता था और मैं उसको लेने जाय करता था तीन-चार बर हम गए वोसक्त bezpie Latino एक जब हम गए वहाँ थर्षडे का दिन था तो मैं उसको सुवे सुवे लेने गया मिठापुर बदरपुर की तरफ उसको मैं बिठाके लेका आया दिल्ली हाई कोड में मेरा दोस्त जो है वकील को लेका आया और उसको गुरुजी ने इसलाइक कर दिया कि उसके पाउं से चलने वगए हसी का लेकिन उसको ठीक हो चुका था तो जिस दिन मैं उसको चोड़के है अपने ओफिस चला गया जब वहां बयान देके साइन करके इस तो उसको जाना पड़ गया तो करनेजी वो क्या काम करते हैं? उसेने बताया दिल्ली पुलिस. तो एकदम जैसे दिल्ली पुलिस बताया तो उसका एकदम मुगत अर गया और बिल्कुल साइलेंट मोड पर हो गया वो. मेरा दोस्त बताता है कि उसने एक शब्द उसके बाद नहीं बोला. तो मैंने देख उसके उसको क्या उसके परिवार को गुरुजी ने ये पता लगने नहीं दिया कि मैं पुलिस में हूँ और उसको ले जाने के लिए जो आया है वो एक पुलिस वाला है क्योंको पुलिस वालों पर कोई जल्दी से विश्वास नहीं करता तो वो मेरे साथ बैठता ही नहीं ले वाची पूरी हो गई, घर जा गया उसने अपनी उसको बताया, वाइफ को बताया, बच्चों को बताया, मदर को बताया, कि वे ऐसे से आज जो ने मुकदमे का फैंसला हो गया वहाँ, और अफ़ायर को एश हो चुकी है, इस से पहले वो एक बार, क्योंकि उसका जो मानना है, उसका मानना यही है, कि जब कोई बिमार होगा तब होस्पिटल जाएगा, जब कोई परिशाने होगी, चब कोई उसमें जाएगा, तो ठीक ठाक आदमी क्यों होस्पिटल जाएगा, जबकि होस्पिटल, कोट, ठाने, ठीक ठाक आदमी भी जाते हैं, कोई नोकरी करने जाता है कोई मुकद में भुगद देने जाता है या कोई अपनी बीमारी को भुगद देने जाता है लेकिन जाते हैं ठीक ठाग लोग भी जाते हैं लेकिन उसका जब अपना मानना था तो एक बार जब ऐसी परिस्तिती में था उदर से जो पुलिस का जो मामला उसके उपर तलवा लटकी हुई थी और वो उसको मेटलाइज नहीं कर पा रहा था ये सारी जो प्रोसेस है वो उसके बाद हुआ तो एक बार वो अपनी वाइफ को लेका आया था साथ में मंडे की दिन तो आया तो वहाँ जाके मैंने उसको एक ही चीज बोली थी कि गुरुजी को कोई अरदास करने की जुरुत नहीं है वो जानी जहाने सब कुछ जानते हैं कुछ कहने सुनने की जुरुत नहीं सिर्फ सच्चे मन से जो है न सिर्फ मत्धा टेक लो लेकिन हमा आदस से मजबूर हैं बिनमांगे हमसे रहा नहीं जाता है क्योंकि हमें पता है कि जिसको हम मानते हैं जिसको हम पूजते हैं जब तक हम चीख के पुकार के बोलेंगे नहीं तब तक उसको सुनाई नहीं देगा जब तक हम उनकी आँखों को अच्छे से खोलना देंगे तब तक उनको दिखा नहीं देगा जबकि ये तैह है कि गुरुजी को ना कम सुनाई देता है ना कम दिखाई देता है लेकिन मेरे दोस्त को था मैंने मेरे मने करने के बाद भी उन्होंने वहां बैठके अरदास की जिस दिन वह मुकदमा खतम हुआ घर जाकर उसने बताया तो ब्रस्वतवार को मे सान लिया था 14 साल से वह कोसिस कर रहा था सिफ्ट करनी की लेकिन कभी कोई ना कोई समस्य हो जाती थी कभी बच्चों की एडमिशन को लेके कभी डोनेशन को लेके कभी कुछ कभी कुछ वो सिफ्ट नहीं कर पा रहा था तो उसने ब्रस्वतवार को जिस दिन शाम को आया त विव Ren- से Zif 1-10-21 में करने कि यह लाया वो ए टैंपो खड़ा कर दिये उसके घर तक आ नहीं सकता था कम से कब 1.5 मीटर दूर जो है रही किपना नहीं किस नहीं पर अराए प्सकुरागी उसके पसे लिड़ागे बात समय Bluetooth डोð कर लागा हिए टेम्पो वाले को लगा कि टाइम लेगे का तो वाराम से बेटे गया चाहे मैं बीडी बीडी फूक तरा 11 बज़ से लेगे 3 बज़ चार गटे लगाते हमने समान ढोया और वो सारा उसमें लगा दिया टेम्पो में और लगाने के बाद में जो हम जब फाइनल टच दे रहे थे लास्ट जो समान जा रहे थे तो मेरे दोस्त ने आकर बुलाया कि जी वो टेपो वाला करेजी आपने सारा दिन मेरा खराब कर दिया और अब मैं इतने नहीं इतने पैसे लूँगा जितने पैसे में उताय होता है तो मैंने अपने दोस्त को बहला मैंने कि चार घंटे करीब हो गए हमें समान को डोते हुए और अगर इसको हम मने कर देते हैं कि हमने ले जाना नहीं तो वापिस रखने में इतना ही टाम लेगेगा तो एक काम करते हैं कि इस से अच्छा कि दूसरे को किसी को लाएं फिर चार घंटे लगाएं तो इसी को जो थोड़ा बूद मांग रहा है आगे वो दे देंगे कोई बात नहीं हम जब गए वसुद्दर हम पहुंचें वाँ जाके जब समान उतारने लेगे इस टेंपो से तो वो तब भी आराम से बैठा था जब समान नीचे उतर गया तो टेंपो वाला सिर पे हाथ रखके मेरे को उप बाई साब इतना सारा समान एक टेंपो में कैसे ले आए ये समान जो हैं तीन टेंपो को समाने जो आप एक टेंपो में भर लाए ना आपके साथ कोई मजदूर था आप खुदी लगा रहे थे तो मैं तो नीचे चिन था कि भी मजदूर लगा थे तो थोड़े जल्दी करते आप लोग है तो थोड़े टाइम लेंगे तो मैं तो आराम से ब जब उसकी ये बात आई उसका हो गया तो उसने मेरे दोस्त ने बताया था कि सुकरवार को शाम को जब हम सारे सिफ्ट हो गए तब भी बच्चे बैठके कह रहे थे उसके बाद उसने मेरे को एक दिन फोन किया कि मंडे को मंद्र जाना है मैंने मंदिर जाना है कर आं कर वो जोना है एक किलो लड़़ का परषात चड़ा कर और आए वहां गुरुजी के मंदीर तो मैंने Sabyn Gu पीछा चुड़ जाए तो जो है ना हम जो है ना गुरी जी को जो ना वो परशाद चढ़ाने जाएंगे तो जैसा और मंदिनों में चलता है कि हम हर जगे यह करते हैं कि तुम मेरे जो ना उलाद दे दे मेरे बच्चे की नोकरी लगा दे मेरी बिमार को ठीक कर दे मेरा करेक्ट है कंडिशनल कंडिशनल है कंडिशन है कि तुम मेरे एक कर दे तब मैं तेरे करूँ यही मेरे दोस्त के साथ था कि उसने यह कहा था कि जब मेरा अगर पीछ इससे पीछ चुड़ जाए तो मैं तुमारे यह परसाथ चाणा रहे जाओंगा यानि कि पहले नहीं है तुम पहले करके दिखाईए पहले तुम प्रूव करके हाँ तुम यह कर सकता है तब मैं तेरे यह करूँगा तो यह उसकी विश्वास का तो कहीं था नहीं जिस दिन हम वहां उसके यहां गए गुरू जब वह लेके गया एक किलो लड़ू डिबा लेके गया वहां गए हम तो उसने मेरे को एक जो चीज़ बताई उसने बताया कि जब पहली बार हम गुरुजी के यहां आए थे बहुत अभी तक पूरी लाइफ में दो ही बारा है लेकिन उसकी लाइफ का उसके बच्चों का आमूल चूल परिवर्दन हो चुका है एकदम से पहला जो लाइफ का फेज है वो और अब जो है जमीन आसमार का फरक है वो महसूस करे ना करे वो माने या ना माने लेकिन मेरे को पता है क्योंको मेरी नजरों के सामने सब कुछ हुआ है तो उसने उसने बताया कि जब पहली बार आये थे तो उन्हें मने किया था लेकिन मेरे एक ये था कि ये मुकल में से मेरा पीछा चुछ जाए मेरी तो ये अर्दास मैं करके गया था और मेरी वाइफ ने ये अर्दास की थी कि उनकी बड़ी बिटिया जो है वो बीटेक थी आईटी से उसने ये का था कि मेरी बिटिया प्राइवेट सेक्टर में नहीं जाना चाहती तो सरकारी नोकरी लग जाए तो उस गुरुजी के हैं अरदास करने के दो महिने के अंदर वो पी एन बी में असिस्टेंट मैनेजर जोईन कर चुकी थी तो ये गुरुजी की करपाती करत दो चीज तो हमारी बांगी हुई थी और तीसरी जो चीज थी कि एक दिन के अंदर जो नहीं मेरे को मकान सिफ्ट करा दिया ये हमारी सोच से परे की चीज थी वो बंदा जो आज तक जो है किसी गुरुजी के हैं कभी मंदिर में नहीं गया कभी मुझे नहीं लगता कभी उस दिल के अंदर कोई भाव ऐसा हुआ है लेकिन क्यूंकि मेरा उसके साथ अटेश्मेंट है मेरी उसके साथ दिली लगाव है इसलिए गुरुजी नहीं उस तक का कल्यान किया तो गुरुजी जरूरी नहीं है कि जिसके जो गुरुजी के हम जा रहा है गुरुजी को कर रहा है नहीं जहां गुरुजी के बार गुरुजी का जिसके साथ ससंग हो जाए गुरुजी के बार में जिसको गुरुजी संगत से कहलवा दें गुरु जी उसको तभी से अपनी सरण में ले ले लेते हैं तभी से उसके उसका कल्यान सुरूओ जाता है उछे सालो साल आये या नाये पोंचे ना पोंचे यह अलग बात है ये गुरु जी का अपना तरीका है एक मेरी बिटिया एक पर इसके जब वो एक्जाम देने जाते हैं, मेरे बच्चे जाते थे, चैब बोर्ड के एक्जाम हो, चैब फाइनल एक्जाम जो होते थे, तो मेरा था कि छुट्टियां लेके जाना उनके साथ जाया करता था, और जब तक एक्जाम देने के लिए लेके जाना, और वापिस एक्जाम ह के बाद उनको वापीस लिए का ना घर यह एक मेरा प्रोसेस था पूरी लाइफ में चार बच्चों के साथ किया तो मेरी जो बीच वाली बीटिया थी गुरुजी के पास काफी उसने मेरे साथ जो ना काफी गुरुजी ने उसको अपने पास बुलाया उसको और गुरुजी अपनी बेटी भी इसको बोलते थे और एक बार जो है सुबह चार साढ़े चार बजे जो वो मेरी बीटिया सोई और सुबह पहला उसका एक्जाम था साढ़े साथ बज एक करीब हमें जो दिली उनिविस्टी नोर्थ केंपस उसमें जाना था जो उसको एक्जाम देने के ल स्कूटर रोके वह पेपर वगरे खेटे किया और मैंने इसको बोला भी सोना नहीं है स्कूटर पर पीछे बैटी वी है और पीछे बैटने से कुछ गडबलना हो जाए तो अपने आपको जगर जब मैं उसको गया चोड़ दिया मैंने पहला एक्जाम हुआ एक्जाम होने क मैंने लेफट में जाना था तो मैं जैसी लाइट खुली ग्रीन हुई तो मैंने जैसी चलाओ उँ तो चलती उस धलान पर इतना धलान था उसका कि अगर स्कूटर को छोड़ दे है कोई अपनी वीकल को छोड़ दे क्लच उसका ब्रेक छोड़ दे तो बिना किसी चलाए हो चलेगा बागेगा इतना डहलांता तो मैं जैसी आगे निकलाओं तो टर्ण करते ही जो इने मेरे को पीछे से आवाज दी कि आपका बच्चा गिरी गया तो मैंने स्कूटर वही रोका बीच में और ये मेरे दिमाग में नहीं रहा कि पीछे से ग्रीन लाइट हुई है पीछे कि राइट है काफी नीचे रोड की उसमें लगने से काफी चूट लगी तो मैं उसको सीधा डिली के एड में एक नर्सींगों में लेगया नर्सींगों में दॉक्तर उदिगा उसके हाथ पूरी पत्ति बांदी डॉक्टर ने और टी ठीटी के इंजेक्सन बड़ लगा के वह कर दी और तो मैंने बोला कि मैंने की जै डॉक्टर साथ इसके एक्जाम है और आज पहरे ही एक्जाम था तो वह डॉक्टर कहला गाजिए इसके हाथ में जो छोट लिए तो ये आगे तो एक्जाम नहीं दीख क्यों कि लिख नी पाएगी राइट हेंड़र तो लिख एक्जाम में एपियर हो एपियर होने के बाद एपसेंट होने से अच्छा है कि फेल हो जाए कोई बाद निए पता तो लगए कि किस तरह का पेपर आता है कि वह तो उसने वह मेरी बात माल ली तो एक दिन छोड़कर एक दिन था तो जैसे आज चोट लगी है कल का दिन उसके पास था परसो जो है फिर मैं सुभी अंदर गई वो जब एक्जाम उसका खतम हुआ तो जो वो वापिस आ रही थी तो मैं जब सारे बच्चों को जो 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 पेरेंट्स या जो जिसको लेने वाला था वो अटेंडेंट जो उसके तो सब उनको आउटर उस पे जो है ना ही पाई हाथ के दर्द के दर्द के जो है।